Student Go में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज का टॉपिक। हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं सीईओ के बारे में, ये क्या होता है, इसके काम क्या-क्या होते हैं और किस प्रकार से हम सीईओ बन सकते हैं, सीईओ बनने के लिए हमें कौन सा कोर्स करना चाहिए, इन सभी प्रश्नों का उत्तर आज आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो सबसे पहले हम जानते हैं सीईओ क्या होता है। सभी कंपनी के एम्प्लॉयज़ एक सीईओ के अंदर काम करते हैं और सीईओ उनसे जो करने के लिए कहता है वो उस काम को करते हैं। सीईओ बनने के लिए आपको कंपनी के बाकी एम्प्लॉयर्स के साथ अच्छे रिलेशन रखने होंगे और मेहनत के साथ अपना काम करना होगा। कंपनी के लिए उपयोगी आइडियाज़ कंपनी के ऑनर को सजेस्ट करने होते हैं ताकि वो आपके काम से खुश रहे और प्रमोशन के रास्ते आपको मिलते रहे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सीईओ की फुल फॉर्म के बारे में। सीईओ की फुल फॉर्म होती है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। हिंदी भाषा में इसे हम कहते हैं मुख्य निष्पादन अधिकारी। किसी भी कंपनी की सक्सेस में सीईओ का सबसे बड़ा रोल होता है और एक सीईओ के अपनी कंपनी के लिए बहुत सारे कर्तव्य होते हैं। उस कंपनी का सारा कार्यभार सीईओ के ऊपर ही होता है। सीईओ किसी भी कंपनी का सबसे बड़ा अधिकारी होता है। एक प्रकार से सीईओ को कंपनी का मालिक भी कहा जाता है। एक सीईओ किसी भी कंपनी को पूरी तरह से मैनेज करता है और उस कंपनी में काम करने वाले सभी एम्प्लॉय सीईओ के अंडर ही काम करते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि सीईओ की ज़रूरत केवल प्राइवेट कंपनी में ही होती है। सीईओ की ज़रूरत गवर्नमेंट कंपनीज में भी होती है, यानी कि जो सरकारी विभाग है उनमें भी सीईओ की ज़रूरत पड़ती है। तो आप जानते ही होंगे कि किसी भी सरकारी विभाग का सीईओ उस विभाग का सबसे बड़ा अधिकारी होता है। लेकिन एक बात जो आपको पता होनी चाहिए, सीईओ की जो पोस्ट होती है वो सिर्फ बिजनेस और कॉरपोरेटिव फील्ड में ही होती है। तो आइए जानते हैं हम सीईओ के काम के बारे में, इन्हें क्या-क्या काम करने पड़ते हैं। तो हम यहाँ पर बात करेंगे कि एक कंपनी में किसी भी सीईओ के लिए क्या-क्या काम होते हैं। तो फ्रेंड्स, एक सीईओ का काम होता है अपनी टीम के लिए किसी भी प्रकार की स्ट्रेटजी तैयार करना और उस टीम को लीड करना और उसकी कंपनी में कार्य कर रहे एम्प्लॉयज़ को संगठित करना और उस कंपनी के लिए एम्प्लॉयज़ को हायर और टर्मिनेट करने का काम भी कंपनी के सीईओ के अंडर ही होता है। किसी भी कंपनी में एक सीईओ के बहुत सारे काम होते हैं, जैसे कि कंपनी के द्वारा बनाए जा रहे प्रोडक्ट्स के स्टैंडर्ड को सुनिश्चित करना और बोर्ड और मैनेजमेंट के बीच में जितनी भी कम्युनिकेशन होती है वो सीईओ ही अच्छी तरीके से कर सकता है। तो आइए हम बात करते हैं कि किस तरह से हम सीईओ बन सकते हैं। किसी भी कंपनी या संस्था में सीईओ बनने के लिए हमें क्या करना चाहिए, इसी बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। सीईओ कंपनी का सबसे बड़ा अधिकारी होता है और इस पोस्ट का चुनाव भी बड़ी सावधानी से किया जाता है। किसी भी संस्था या कंपनी के सीईओ का चुनाव उस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करते हैं। और फ्रेंड्स, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता है किसी भी कंपनी का, वो कंपनी में काम करने वाले जितने भी एम्प्लॉयज़ होते हैं उन पर नज़र रखता है और उस कंपनी में जो भी एम्प्लॉय सबसे अच्छा होता है और जो सबसे ज़्यादा मेहनती होता है और जिसके हाथों में वो कंपनी का फ्यूचर सिक्योर समझते हैं, उसे ही उस कंपनी का सीईओ बना दिया जाता है। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं कि सीईओ बनने के लिए हमें कौन सा कोर्स करना चाहिए। सीईओ ऑफिसर के लिए एमबीए करना बहुत ज़रूरी है। कोई भी कंपनी हो, जो इंसान एमबीए नहीं करता वो किसी भी कंपनी का सीईओ नहीं बन सकता। इसलिए सबसे पहले आपको एमबीए की डिग्री लेने की ज़रूरत है। आपको अपने एकेडमिक फील्ड में एमबीए की डिग्री लेने की ज़रूरत है। अगर आपके पास एमबीए की डिग्री नहीं है तो आपके लीडरशिप स्किल का भी कोई फ़ायदा नहीं हो सकता। जब आपके पास दोनों ही क्वालिटी होगी तभी आप आसानी से आगे चलकर कंपनी के सीईओ बन सकते हैं। सीईओ ऑफिसर बनने के लिए डिग्री के बाद आपको नौकरी पाने की ज़रूरत होती है और नौकरी पाने के लिए आपको इंटरव्यू में पास होना बेहद ज़रूरी है। इसलिए आपको एक अच्छा रिज्यूम बनाना चाहिए जिसे कंपनी का मैनेजर देख के आकर्षित हो सके, साथ ही आपको नौकरी अच्छी मिल सके। मिडल लेवल पोजीशन पाने के लिए आप अपने रिज्यूम में अपनी लीडरशिप कम्युनिकेशन स्किल को हाईलाइट करके रख सकते हैं। अगर आपने किसी भी कंपनी से थोड़ा सा भी एक्सपीरियंस गेन किया है और उस कंपनी के फ़ायदे के लिए आपने अगर कोई काम किया था तो वो सब काम भी आप अपने रिज्यूम में लिख सकते हैं। आपको अपने रिज्यूम में हर क्वालिटी का उल्लेख करना चाहिए जिसकी वजह से आपकी कंपनी को बहुत फ़ायदा भी मिल सकता है। अगर आप अपने गुणों की लिस्ट बना के रखेंगे तो उस कंपनी में जहां पर भी आप काम करेंगे वहां बाकी एम्प्लॉयर के प्रति एक सकारात्मक प्रतिष्ठा हासिल कर सकेंगे। तो आइए अब हम बात करते हैं लीडरशिप के बारे में। एक सीईओ ऑफिसर बनने के लिए लीडरशिप करें। किसी भी कंपनी में अपनी पोजीशन बनाने के लिए हमें एक लीडर बनना बेहद ज़रूरी होता है। आपके हर स्टेप पर आपको लीडरशिप की हर संधियों को ढूंढना होगा ताकि आप बाकी एम्प्लॉयर के लीडर के रूप में उभर कर आएँ और आप सीईओ बनने के लायक हो सके। अगर आप सेल पर्सन के टीम हैं तो आपको उस काम में भी लीडरशिप करनी होगी, क्योंकि जब आप लीडरशिप करेंगे तो सारी अचीवमेंट आपके नाम पर होगी। उसी अचीवमेंट से आप अपनी सीवी को इम्प्रूव कर सकेंगे। अगर आप अपने कंपनी के एम्प्लॉयर्स के साथ अच्छा नेटवर्क बनाएंगे तो आप अपनी प्रोफाइल को और भी अच्छा बना सकते हैं और लोगों के मन में लीडर बनने के लिए सीईओ ऑफिसर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आप दूसरी कंपनियों के इवेंट में शामिल हो जाएं ताकि आप बाकी कंपनियों के सीईओ से मिल सके और उनके कंपनी के प्रति उनका दृष्टिकोण, उनके सोच विचार और उनकी भावनाओं को देखकर कुछ सीख सके। इसके अलावा कार्यकारी स्तर के अवसरों के बारे में जानने के लिए अपने पूर्व नियोक्ता और सहकर्मियों के संपर्क में रहना भी बहुत ज़रूरी है। आगे हम बात करते हैं सेमिनार के बारे में।
जब आप किसी भी कंपनी में होते हैं तब समय-समय पर कंपनी के सेमिनार होते हैं, तब आपको इंडस्ट्री ग्रुप द्वारा आयोजित किए गए वीकेंड सेमिनारों को अटेंड करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि आपको इन सेमिनार को अटेंड करके बहुत सारे फ़ायदे मिल सकेंगे और ये सेमिनार आपकी नई तकनीक के साथ ट्रेडिशनल मैनेजमेंट प्रैक्टिस को साथ ही आप टेक्नोलॉजी ट्रेंड्स के साथ बराबर में आगे की ओर बढ़ सकेंगे। अगर बात की जाए सीईओ के सैलरी के बारे में तो एक सीईओ की सैलरी बहुत ही अच्छी होती है। भारतीय मूल के सुंदर पिचाई जो कि गूगल के सीईओ हैं, उनकी एक साल की कमाई जानकर आप हैरान रह जाएंगे, क्योंकि उनकी एक साल की कमाई मीडिया के रिपोर्ट्स के मुताबिक उनकी सालाना सैलरी जो है वो अरबों में होती है। तो इस तरीके से इंडिया में जो सीईओ की सैलरी है वो काफ़ी अच्छी है और बाहर देशों में भी काफ़ी अच्छी है। तो thank you so much for watching this video. अगर आपको हमारी ये जानकारी ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहें और आप हमारी सभी वीडियोस देख पाएँ।